जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel UNIQ MEDICINE पर। गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मेडिकेशन Tobrachem Eye Drop के बारे में। तो गाइस, ये Tobrachem Eye Drop, आँखों की जो eye drop है वो पेशेंट को कब कब दी जाती है, डॉक्टर के द्वारा कब प्रेस्क्राइब की जाती है और इसके क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं जो पेशेंट को मिलते हैं। तो गाइज़, इसके साथ ही डोजेस क्या रहती है, सेफ्टी टिप्स क्या-क्या फॉलो करने होते हैं और अगर कोई इस मेडिकेशन को कर रहा है तो उनको क्या वार्निंग्स हैं, क्या सावधानियां रखनी है। तो दोस्तों, ये सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। मेरे साथ वीडियो में लगातार बने रहिए। और गाइज़, अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल पर नए गेस्ट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। साथ ही आपसे एक रिक्वेस्ट है कि कभी भी सेल्फ मेडिकेशन मत कीजिए दोस्तों। जब भी आपको ज़रूरत होती है दवाई की या बीमार हो जाते हैं तो हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही मेडिकेशन करें, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। तो दोस्तों, बात करेंगे हम इस tobramycin के बेनिफिट से, इसके यूजेस से। तो गाइज़, ये जो मेडिसिन है वो एक एमिनोग्लाइकोसाइड Antibiotic MEDICINE है जिसको एंटी माइक्रोबियल एजेंट भी कहा जाता है। दोस्तों, ये बैक्टीरिया पर वर्क करती है, यानी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की वजह से आंखों में जो भी समस्याएं होती हैं उनको ट्रीटमेंट करने का गाइस काम करती है। दोस्तों, जब किसी पेशेंट को बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की वजह से उसकी आंखों में जलन, चुभन, खड़कन रहती है या आंखों का इरिटेशन हो जाता है गाइस, वर्निंग हो जाती है, वर्निंग कॉज होती है, पेन कॉज होता है, इन्फ्लामेशन हो जाती है, आईलिड वगैरह सूजने लगती हैं। तो गाइज़, ऐसी कंडीशन के लिए ट्रीटमेंट के लिए काफ़ी अच्छी और यूज़फुल मेडिसिन है। बहुत अच्छा मेडिकेशन है गाइज़, जो कि डॉक्टर की पहली पसंद रहती है। डॉक्टर इसको काफ़ी प्रेस्क्राइब भी करते हैं। तो गाइज़, जान लेते हैं इसका कंपोजिशन क्या रहता है। तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं कि इसके कंपोजिशन की अगर हम बात कर लें, इसके कंपोजिशन को जान लें तो गाइज़, इसके अंदर tobramycin सल्फेट होता है जो कि यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड को फॉलो करते हुए 0.3% वेट बाय वॉल्यूम की फॉर्म में इसको कंपोज किया जाता है। दोस्तों, सॉलिड मेडिसिन को लिक्विड में डिज़ोल्व करके सॉल्यूशन को तैयार किया जाता है। साथ ही बेंजालकोनियम क्लोराइड इसके अंदर है जो कि इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग 0.01% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम की फॉर्म है, यानी लिक्विड है बेंजालकोनियम और इसको आपस में कंपोज करके इस मेडिसिन को बनाया जाता है। दोस्तों, इसका जो यूज़ है वो एज अ प्रिजर्वेटिव के तौर पर यूज़ किया गया है ताकि जो मेडिसिन है वो ख़राब ना हो और इसकी जो एक्सपायरी ड्यूरेशन है तब तक ये मेडिसिन बनी रहे सेफ्टी से। और साथ ही दोस्तों, ये क्यू एस वगैरह इसके अंदर बेसिस हैं जो कि इस मेडिसिन की मात्रा को बढ़ाने के लिए, बल्कि करने के लिए काम आते हैं।
दोस्तों बात कर लें इसके यूजेस की, तो गाइज़ ये जो मेडिसिन है वो जब भी किसी को आँखों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन कॉज होने की वजह से जो प्रॉब्लम्स आती हैं, जो डिसीज़ होती हैं, उसके लिए यूज़ किया जाता है। दोस्तों आँखों का इन्फेक्शन हो जाना, कंजक्टिवाइटिस की प्रॉब्लम हो जाना जिसमें कि आँखें लाल या गुलाबी हो जाती हैं, आँखों में रेडनेस रहती है, वर्निंग हो जाती है दोस्तों। और कभी-कभी क्या होता है कि आँखें जो हैं लाइट से सेंसिटिव हो जाती हैं, यानी लाइट में जो है पेशेंट की आँखें खुल नहीं पाती हैं, उसको प्रॉब्लम होती है आँखें खोलने में। तो गाइज़ ऐसे ये मेडिसिन काम करती है। इसके अलावा आँखों में इन्फ्लामेशन हो जाना, एलर्जिक वगैरह हो जाना, तो इसमें भी ट्रीटमेंट देने का काम करती है। दोस्तों इसके अलावा कुछ ऐसे पेशेंट होते हैं या आजकल आपने देखा होगा कुछ लोग कॉन्टैक्ट लेंस का यूज़ करते हैं, तो एक तरह से फैशन है, ट्रेंड है, या जिसको ज़रूरत है तो अपनी ज़रूरत के हिसाब से भी यूज़ करते हैं। तो गाइस लगातार कॉन्टैक्ट लेंस का लंबे समय तक यूज़ करने से जो आँखों में वर्निंग और स्वेलिंग कॉज होता है, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी काफ़ी अच्छा है। और इसके अलावा जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है आई लिड्स पर या जो पलकों के होल्स होते हैं उन पर भी ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है। दोस्तों आँखों की स्वेलिंग वगैरह को ख़त्म करता है, तो ये इसके जो है ढेरों फ़ायदे हैं जो पेशेंट को मिलते हैं और डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन पेशेंट को दी जाती है ताकि उनकी ये सभी जो समस्याएँ हैं उनको ट्रीटमेंट किया जा सके। दोस्तों बात करेंगे इसके डोजेज़ की, तो जनरली मैं अपनी हर एक वीडियो में आपको बताता हूँ कि डोज कभी भी आपकी खुद से नहीं लेनी है, कभी भी आपको सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना है। दोस्तों डोज की अगर बात आती है, डोज हमेशा डॉक्टर की सलाह से ली जाती है, क्योंकि डॉक्टर पेशेंट की जो कंडीशन है उसको डायग्नोज करते हैं, उसका चेकअप करते हैं और जो पेशेंट की कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग डोज को कैलकुलेट करके उनको प्रेस्क्राइब की जाती है, यानी कि दी जाती है। जनरली जानकारी के हिसाब से अगर हम बात करें तो ये जो मेडिसिन है, अगर मान लीजिए किसी को नॉर्मल या मॉडरेट जो है इन्फेक्शन है या प्रॉब्लम आ रही है तो उसको दिन में एक एक बूंद सुबह शाम जो है डॉक्टर यूज़ कराते हैं। साथ ही अगर प्रॉब्लम सीरियस है, बहुत ज़्यादा सीवियर हो रही है, तो गाइज़ उनको एक एक बूंद जो है तीन बार तक या हर एक चार घंटे में उनको यूज़ करवाई जाती है। तो इस तरह से इसकी डोजेज रहती है, जिसका जो यूज़ है वो पाँच से सात दिन नॉर्मल केस में यूज़ कराया जाता है और इसके साथ ही इसकी जो ड्यूरेशन है वो थोड़ी लंबी भी हो सकती है, दस से पंद्रह दिन तक का भी कोर्स हो सकता है। और गाइस जब आप पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं तभी इस मेडिसिन का यूज़ बंद करें, क्योंकि दोस्तों एंटीबायोटिक मेडिसिन के केस में ये मेडिसिन का जब तक डॉक्टर कोर्स बताते हैं तब तक आपको कंप्लीट करना चाहिए, जिससे क्या है कि जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से ठीक हो सके। दोस्तों तीन महीने से या दो महीने से कम एज का जो बच्चा होता है, बेबी होता है, उसकी आंखों में ये मेडिसिन आपको नहीं डालनी है।
उसके लिए अलग से मेडिकेशन आते हैं जो भी डॉक्टर बताते हैं। और गाइस कुछ ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको इस मेडिसिन का जब डॉक्टर यूज़ कराते हैं तो उनकी आंखों में रूखापन यानी ड्राईनेस की समस्या देखने को मिलती है, ड्राई आईज हो जाती हैं। तो इसके साथ में एक सपोर्टिव मेडिसिन के तौर पर CMC drop, normal carboxy methyl cellulose drop जो होता है, जिसको हम सनफ्रेश या रिफ्रेश टीयर्स के नाम से जानते हैं, या मार्केट में ये और भी लुब्रिकेटिंग ड्रॉप जो होते हैं वो अलग अलग नाम से मिलते हैं, इसका भी यूज़ किया जाता है। तो जो सीएमसी ड्रॉप होता है वो इसके सपोर्टिव मेडिसिन के साथ में यूज़ किया जाता है। दोस्तों एक बेसिक सी इंफॉर्मेशन समझ लेते हैं कि अगर इस मेडिसिन को आप ले रहे हैं तो साइड इफ़ेक्ट देख लेते हैं क्या आ सकते हैं। तो गाइज़ अगर इस मेडिसिन को आप लेते हैं तो हो सकता है पेशेंट को लेने के बाद ब्लर विज़न की प्रॉब्लम हो, यानी उनको हल्का धुंधला दिखाई दे। साथ ही आंखों में रेडनेस या स्वेलिंग जो है बढ़ सकती है, या अगर जिनको नहीं है तो उनको हो सकती है। तो गाइज़ ऐसा कुछ होता है तो मेडिसिन को डिसकंटिन्यू करके डॉक्टर से मिले और डॉक्टर की सलाह से ही फर्दर मेडिकेशन करें। दोस्तों जान लेते हैं इसकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो गाइज़ यहाँ आप देख सकते हैं कि इंस्ट्रक्शंस है यूज़ करने के लिए कि जब भी आप मेडिसिन लाते हैं तो कैप को एंटी क्लॉकवाइज जब आप घुमाते हैं तो इसके अंदर एक टिप लगी होती है जो कि होल कर देती है मेडिसिन के अंदर। तो वाइल को कभी भी आपको किसी नुकीली चीज़, कांटा, आलपिन, निडल वगैरह से चुभाकर ओपन नहीं करना है। जनरली जब आप कैप को एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो इसके अंदर लगा हुआ स्पाइक ऑटोमेटिक इसके अंदर होल कर देता है। इसके बाद आपको जेंटल तरीके से जितनी भी मात्रा में दवाई डॉक्टर बताते हैं वो निकाल कर पेशेंट की आंख में डालनी होती है। दोस्तों इंजेक्शन के लिए नहीं है, एक्सटर्नल यूज़ है, सिर्फ बाहरी यूज़ के लिए है। और हमेशा मैं आपको बताता हूँ गाइस, जब भी आप मेडिसिन लाते हैं मार्केट से ख़रीदते हैं तो इसकी मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट चेक करें, साथ ही एमआरपी ज़रूर देख लिया करें दोस्तों, जिससे क्या है आपसे कोई ज़्यादा पैसे ना ले और साथ ही आपको कोई ख़राब मेडिसिन ना दे दे। दोस्तों ये आठ दो हज़ार तेईस तक इसकी एक्सपायरी है, तो ये 2023 में मेडिसिन ख़राब होगी आठवें महीने में, तो आठ दो हज़ार तेईस तक इसका नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और गाइज मेडिसिन को ओपन करने के बाद, यानी जिस दिन आप मेडिसिन को खोल लेते हैं उस दिन से एक महीने तक ही आपको eye drop या ईयर ड्रॉप का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम जो सॉल्यूशन होते हैं वो आफ्टर वन मंथ कंटामिनेट हो जाते हैं। एक महीने के बाद मेडिसिन ख़राब हो जाती है, तो ऐसे इसका जनरली एक महीने के बाद यूज़ ना करें, एक महीने के अंदर अंदर यूज़ करें। और गाइज अगर मेडिसिन बच जाती है तो उसे डिस्कार्ड कर दें, एक नई मेडिसिन लेकर आएँ, उसकी जगह पर दूसरी मेडिसिन खरीदें और फिर उसका यूज़ करें। तो गाइज ये इसका एमआरपी सेक्शन, एक्सपायरी सेक्शन हमने देखा। इसकी मार्केटिंग की है स्विस विजन ने, जो कि मुंबई की कंपनी है।
और गाइज़ यहाँ कुछ वार्निंग्स वगैरह भी देख सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया था कि खोलने के बाद एक महीने के अंदर यूज़ करें। ड्रॉपर की जो टिप है उसको हाथों से टच ना करें, सही से जेंटल तरीके से मेडिसिन को डिस्पेंस करें। और अगर आपको कोई इरिटेशन वगैरह कॉज होता है तो मेडिसिन को रोककर डॉक्टर से मिलें, जिससे क्या है आपको कोई दूसरा मेडिकेशन देकर प्रॉब्लम को ठीक किया जा सके। दोस्तों रेड स्ट्रिप मेडिसिन है, हमेशा डॉक्टर की सलाह से लेनी है, बच्चों की पहुंच से मेडिसिन को दूर रखना है। और इसको मैन्युफैक्चर किया है Linus life care private limited ने। तो लीनस लाइफ केयर का प्रोडक्ट है, काफ़ी अच्छी मेडिसिन है, जो कि एक बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक है। और गाइस आपको ये इसके ब्रांड नेम से नहीं मिल पाता है, तब आप इसको इसके जेनरिक नेम यानी pharmacological name tobramycin ophthalmic solution के नाम से भी ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आर एक्स मेंशन है, सिंपल मतलब है कि जब भी मेडिसिन को ख़रीदें एक रजिस्टर्ड डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ख़रीदें, ऐसे खुद से ना खरीदें। तो गाइज़ ये था आज की इस वीडियो में Tobrachem Eye Drop के बारे में एक जानकारी रिव्यू। और गाइज़ जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही आपका अपना चैनल है UNIQ MEDICINE, UNIQ MEDICINE परिवार का हिस्सा बने, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।